आज हम आपको बताते हैं भारत के सबसे रहस्यमयी पद्मनाभ स्वामी मंदिर के बारे में। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में स्थित है पद्मनाभ स्वामी मंदिर, जो अपनी सुंदरता और भव्यता के लिए प्रसिद्ध है। पद्मनाभ स्वामी मंदिर भारत के सबसे अमीर हिंदू मंदिरों में से एक है। यह मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। ये मंदिर अपने गुप्त और रहस्यमय तहखानों को लेकर काफी प्रसिद्ध है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। यह मंदिर केरल के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में शामिल हैं। यहाँ लाखों श्रद्धालु भगवान के दर्शन के लिए आते हैं। इस मंदिर को 18वीं शताब्दी में त्रावणकोर महाराजा मार्तंड वर्मा द्वारा बनाया गया था। साल 2011 में जब इस मंदिर के पांच तहखानों को खोला गया था तो उसमें से काफी मात्रा में खजाना मिला था। हालांकि छठे तहखाने के खोलने को लेकर काफी विवाद हुआ। इसे देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उस दौरान छठे दरवाजे के खोलने पर रोक लगा दी। कहा जाता है कि पिछले पांच दरवाजों को खोलने पर वहां से हीरे और अन्य कीमती रत्नों और पत्थरों के साथ साथ एक लाख करोड़ रुपए की कीमती धातुओं से बनी मूर्तियां और सिंहासन मिले थे। जिस तहखाने को खोला नहीं था उस तहखाने को वॉल्ट बी या तहखाना भी के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि वॉल्ट बी की रक्षा नागों और अलौकिक देवताओं द्वारा की जा रही है। ऐसा कहा जाता है कि जो कोई भी दरवाजे को खोलने की कोशिश करेगा तो उसे कई समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। हालांकि इस बात का अब तक कोई पता नहीं चल पाया है कि मंदिर के छठवें तहखाने के अंदर कितना खजाना छिपा हुआ है। इस वजह से पद्मनाभ स्वामी मंदिर का यह दरवाजा आज भी रहस्य का विषय बना हुआ है। आज तक इसके राज से पर्दा नहीं उठ पाया है।